देश में कमर्शियल माइनिंग के खिलाफ मजदूर संगठनों की ओर से तीन दिवसीय हड़ताल शुरू हो गया है, जहां चक्का जाम भी कर दिया गया है। इसे सफल बनाने के लिए NCL में मजदूर संगठन के नेता पदाधिकारी अपने समर्थकों के साथ सक्रिय रहे। NCL की खदानों में हड़ताल के कारण कोयले का उत्पादन डिस्पैच पूरी तरह से प्रभावित है। कमर्शियल माइनिंग के विरोध में BMS एटक इंटक HMS सीटू श्रम संगठन तीन दिवसीय हड़ताल पर है। संगठनों की माने तो NCL की खदानों में पंचानवे प्रतिशत तक हड़ताल सफल रही है। जयंत दूधिचुआ, अमलोरी गोरबी समेत NCL की खदानों में काम पूरी तरह से ठप रहा। इस दौरान कोयले का प्रेषण एवं डिस्पैच पूरी तरह से बंद रहा। सिंगरौली NCL मुख्यालय के बाहर श्रमिक संगठन के प्रतिनिधियों ने प्रदर्शन किया। इसके अलावा खदानों में सुबह की प्रथम पाली से ही मजदूरों ने हाजिरी नहीं बनाई। सभी लोगों ने बैठकर विरोध प्रदर्शन किया। वहीं अप्रिय घटना से बचाव को लेकर प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है। NCL की खदानों समेत परियोजनाओं में पुलिसकर्मी लगातार गश्त करते रहे। मोरवा थाना प्रभारी मनीष त्रिपाठी द्वारा सदल बल प्रथम पाली से ही हड़ताल में मौजूद रहे। सभी कर्मियों पर नजर बनाए रखी है। सिंगरौली से राजू दुबे की रिपोर्ट।